Hello friends, welcome to a new video तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि कैसे आप बता कर सकते हैं कि आपका Google एकाउंट कौन कौन से डिवाइसे में लॉग इन है और कैसे आप अपने फोन से ही उन सभी डिवाइसे में से अपने Google एकाउंट को साइन आउट कर सकते हैं अगर आपका Google एकाउंट किसी अन्नोन डिवाइस में लॉग इन है तो चलिए शुरू करते हैं तो सबसे पहले आपको अपने सेटिंग में जाना है और सेटिंग में जाने के बाद आपको नीचे स्क्रॉल करना है और आपको यहाँ पर एक Google का आप्शन में लेगा तो सिंप्ली आपको Google के आप्शन पर टैप करना है और गूगल के आप्शन पर टैप करने के बाद यहाँ पर आपके सामने यह पेज़ खुल कर आएगा तो अगर आपके फोन में एक सज्यादा एकाउंट आइड है तो यहाँ से आपको जिस भी एकाउंट में आप पता करना चाहते हैं कि कौन कौन से डिवाइस में आपका यह Google एकाउंट लागिन हुआ है उसको यहाँ से सेलेट करके उसमें पता कर सकते हैं तो जैसे मैं ये account पता करना चाहता हूँ तो मैं इस पर type करूंगा और उस पर type करने के बाद यहां पर manage your google account पर आपको type करना है और manage your google account पर type करने के बाद यहां पर आपको देट सारे options भी जाएंगे तो simply आपको right side में slide करना है और यहाँ पर आपके सामने एक security का option आ जाएगा यहाँ पर security वाले option पर आपको नीचे scroll करना है और नीचे scroll करने के बाद आपको यहाँ पर एक your devices का option मिल जाएगा तो यहाँ से आप देख सकते हैं कि कि के devices में आपका या Google account लागिन हुआ है तो उन सारे devices के यहाँ पर नाम सो हो जाएंगे और अगर आपको ऐसा लगता है कि किसी भी device में आपने लागिन नहीं किया है तो आप यहाँ से माइनेज डिवाइस पर टैप करके उन सारे devices में से अपने Google account को लाग आउट कर सकते हैं तो लाग आउट करने के लिए आपको शिंपली जिस भी device में आपने लागिन नहीं किया है वहाँ प 16 से डिवाइस में लाग इन हुआ है और आप अपने फोन से ही उन साइड डिवाइस में से अपने गूगल अगांट को साइन आउट कर सकते हैं तो आयोप फ्रेंड्स इस वीडियो इस वीडियो इस फॉर्पल फार यू तो गाइस बबाए टेक केर